नमस्कार दोस्तों, Learning Point में एक बार फिर से आपका स्वागत है। इस वीडियो में लाइनिंग करने के बारे में बताने वाला हूं, वो भी बिना ब्रश की सहायता से। जब भी हम Painting का काम करते हैं तो हमें टेबल भी क्रिएट करना पड़ता है। कभी-कभी टेबल क्रिएट करते समय हम ब्रश की सहायता लेते हैं, जिससे कि लाइनिंग सही से नहीं हो पाता है और इसमें समय भी काफ़ी ज़्यादा लगता है। इससे बचने के लिए मैंने एक ट्रिक निकाला है, जिसकी सहायता से आप बहुत ही कम समय में स्ट्रेट लाइनिंग कर पाएंगे, वो भी बिना ब्रश की सहायता से। तो कैसे करना है इसको जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
यहाँ पर मैंने एक ड्राइंग शीट लिया है जिसको कि स्ट्रेट में काटा है इस तरीके से। इसकी सहायता से ही हम लाइनिंग करेंगे। इस पर मैंने काम भी किया है और इसको प्रयोग करके देखा है कि सही होता है कि नहीं। और जनरली हम लोग जो इस तरह का स्टेंसिल छापते हैं तो उसमें हम स्ट्रोक लगाते हैं स्पंज की सहायता से। यहाँ पर स्ट्रोक नहीं लगाना है। तो यहाँ पर जो मेरा बेस है वो एनामल बेस है और उस पर मैं एनामल पेंट से ही अब इसमें छापने वाला हूँ स्पंज की सहायता से, लेकिन स्ट्रोक नहीं लगाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक स्पंज ले लिया है और इसमें एनामल पेंट लगा रहा हूँ। तो एनामल पेंट के डब्बा में मैंने इसे डुबाया है इस तरीके से, और जो एक्स्ट्रा रंग है उसको मैं यहाँ से इस तरीके से उसको निकाल रहा हूँ।
अब यहाँ पर मैं इसको प्रिंट करने वाला हूँ। तो जैसा कि मैंने पहले बताया, इसमें स्ट्रोक नहीं लगाना है, इस तरह से दबा कर खींचना है स्पंज को, और इतना भी नहीं दबाना है कि ज़्यादा रंग उसमें से निकल कर फैल जाए। हल्का सा दबा कर इसको इस तरीके से रगड़ कर प्रिंट करना है। तो ये फर्स्ट बार है इसलिए हल्का लग रहा है,
लेकिन जैसे जैसे हम प्रिंट आगे बढ़ाएंगे ये गाढ़ा होता जाएगा रंग धीरे धीरे। जब भी आप स्पंज को रंग में डुबाएंगे तो उसका एक्स्ट्रा रंग को इस तरह से बाहर निकाल देना। उसके बाद हम सेकेंड अटेम्प्ट करेंगे ये नीचे की ओर, तो उसी तरीके से इसको खींचना है धीरे धीरे, ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, हल्का सा प्रेस करके। ज़्यादा प्रेस करेंगे तो रंग फैल सकता है। तो देखिए ये अभी थोड़ा सा ज़्यादा गाढ़ा है और धीरे धीरे वो गाढ़ा होता जाएगा। अब ऊपर वाला लाइनिंग को करेंगे तो यहाँ पर भी उस तरीके से खींचते जाना है, हल्का प्रेस करके। देखिए ये और गाढ़ा हो गया, तो धीरे धीरे रंग गाढ़ा होने लगेगा। और जहाँ पर फीका हुआ वहाँ पर डबल स्ट्रोक कर सकते हैं थोड़ा सूख जाने के बाद। इस तरह का लाइनिंग प्रिंट करने के लिए ध्यान रखेंगे कि आपका जो बेस है वो समतल होना चाहिए, यानी चिकना होना चाहिए। रफ बेस में ये काम नहीं करेगा। और दूसरी बात है, यहाँ जो मैं कर रहा हूँ इसका जो बेस है वो एनामेल है और एनामेल पेंट से ही मैं ये लाइनिंग कर रहा हूँ। आप चाहें तो इसमें फैब्रिक भी यूज कर सकते हैं, वो भी मैं इसमें करके दिखाऊंगा, फैब्रिक से भी कैसा होता है।
डिस्टेम्पर या इमल्सन बेस में भी इसको मैं करके दिखाऊंगा। तो यहाँ अभी मैं
एनामेल बेस में ये काम कर रहा हूँ और एनामेल कलर भी एनामेल है, बेस भी एनामेल है। इसके बाद हम करेंगे जो बेस होगा वो इमल्सन होगा, यानी जो वाटर कलर होता है डिस्टेम्पर, और उसमें हम लोग यूज करेंगे फैब्रिक कलर।
इमल्सन बेस में एनामेल भी यूज कर सकते हैं, फैब्रिक भी यूज कर सकते हैं। और एनामेल बेस में सिर्फ एनामेल यूज कर सकते हैं, फैब्रिक भी यूज कर सकते हैं, लेकिन उसका जो उसका मिटने का डर रहता है क्योंकि वो उसका पकड़ सही नहीं रहता है फैब्रिक का उतना, लेकिन यूज कर सकते हैं काम चलाने के लिए। आप एनामेल बेस में भी फैब्रिक यूज कर सकते हैं, फैब्रिक जो वाटर कलर होता है।
एनामेल बेस में एक सुविधा ये होता है कि कुछ गलती हो जाए तो उसको आप इस तरीके से मिटा सकते हैं। जैसे कि यहाँ जो छोर है ऊपर का कोना वो थोड़ा सा बढ़ गया था तो उसको इस तरीके से तेल से मिटा दिया मैंने। और कहीं अगर फीका हो जाए तो उस पर इस तरीके से डबल स्ट्रोक लगा सकते हैं। एनामेल बेस में आपने लाइनिंग का काम देख लिया। अब मैं इस बोर्ड को पलट देता हूँ। पीछे की ओर जो बेस है ये इमल्सन का बेस है, इस पर मैं फैब्रिक यूज कर रहा हूँ। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी स्पंज ले लेना है और
रंग में डुबाने के बाद उसका एक्स्ट्रा कलर को बाहर कर देना है ताकि वो फैले नहीं जब आप प्रिंटिंग करें। फैब्रिक से जब हम प्रिंटिंग करते हैं तो इसका फैलने का खतरा सबसे ज़्यादा रहता है और इसको आप आसानी से मिटा भी नहीं सकते हैं, इसलिए इसको थोड़ा ज़्यादा होशियारी से करना होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा सा मेरा फैल रहा है हल्का हल्का, तो इसको ज़्यादा बार डुबाना नहीं पड़ता है फैब्रिक को, एक बार डुबाने से ही आपका पूरा लाइनिंग आता है।
हो जाता
जबकि एनामल में ऐसा नहीं है, एनामल में हमें बार बार स्पंज को कलर में डुबाना पड़ता है। आप देख सकते हैं अभी तक में मैंने सिर्फ ये दूसरी बार है जो कि मैंने स्पंज को कलर में डुबाया है। उसके बाद ये सारा काम यहाँ से मेरा दूसरी बार में ही कंप्लीट होने जा रहा है। तो फैब्रिक से करने का ये एक फ़ायदा है कि आपको बार-बार रंग में स्पंज को डुबाना नहीं पड़ता है, एक बार डुबाने से ही आप काफ़ी लंबा काम कर सकते हैं। अब बोर्ड को फिर से पलटेंगे और एनामेल वाला जो बेस है उस पर हम फैब्रिक से इस तरीके का लाइनिंग करके देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये मैं बोर्ड को पलट रहा हूँ और इस और मेरा एनामेल बेस है, इस पर मैं अभी फैब्रिक कलर से लाइनिंग करूँगा। इससे पहले मैंने इसको एनामेल कलर से लाइनिंग किया हुआ है, इसका जो बॉर्डर किया हुआ है वो एनामेल कलर से है, लेकिन अभी हम करेंगे यहाँ पर फैब्रिक कलर से। तो ये मैं फैब्रिक कलर से कर रहा हूँ, देखिए फैब्रिक कलर से भी सही से हो रहा है, इसमें थोड़ा कम प्रेस करना पड़ता है और एक बार डुबाने के बाद एक लाइनिंग पूरा कंप्लीट हो जाता है। ये एक बार डुबाने के बाद ही मैं दूसरा लाइनिंग भी कर रहा हूँ। एनामल चूँकि ज़्यादा चिकना होता है तो इसमें और ज़्यादा लंबा समय तक आप इसको यूज कर सकते हैं एक बार डुबाने के बाद। तो इस तरीक़ा से दोस्तों आप लाइनिंग कर सकते हैं बड़ी आसानी से बिना ब्रश की सहायता से। किसी भी तरह का टेबल बनाना हो, और ध्यान रहे इसका चौड़ाई जो लाइनिंग का है इतना ही होना चाहिए, इससे ज़्यादा बढ़ाएंगे तो गड़बड़ हो सकता है। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद।